फ्रेंड्स, केंद्रीय विद्यालय संगठन में जो अभी अभी तिरासी सौ वैकेंसीज निकली हैं, उनका सिलेबस पूरी तरह से चेंज हो गया है। और फ्रेंड्स, और दूसरे वीडियोस देखे मैंने दूसरे दोस्तों के यूट्यूब चैनल्स के, उनमें इतनी डिटेल से नहीं दिखाया गया है। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स पूरी डिटेल के साथ आपको पूरा सिलेबस दिखाऊंगा मैं। और ये आप देख सकते हैं और ये कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने साइट पर, KVS की वेब ऑफिशियल वेबसाइट पर, ये भी लाइव आपको दिखाऊंगा। और फ्रेंड्स, ये प्राइमरी टीचर्स का आप सिलेबस देख सकते हैं, PRTs का, KVS की ऑफिशियल साइट से ये PDF मैंने ली है। चार पार्ट्स हैं इसमें और पूरे डिटेल से सिलेबस दे रखा है। हिंदी में क्या क्या पूछा जाएगा, भाषा, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अवयव, लिंग, पुल्लिंग और जो भी पूरा सिलेबस, जनरल साइंस का पूरा सिलेबस दे रखा है। और भी जनरल मैथ का पूरा सिलेबस, कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे और ये बीस बीस नंबर के होंगे या कितने कितने नंबर के। टीजीटी और पीजीटी का भी आपको आखिर में पूरा सिलेबस दिखाऊंगा और ऑफिशियल वेबसाइट पे कैसे इसको डाउनलोड करते हैं। तो फ्रेंड्स, पूरी डिटेल के साथ अभी मैं आपको ये बताने वाला हूँ। प्राइमरी टीचर्स में ये बीस बीस नंबर के पार्ट हैं, चारों अस्सी नंबर के बनते हैं, ये अस्सी नंबर के चार पार्ट्स हैं। हालांकि उन्होंने ऑफिशियल साइट पे ये तो नहीं बता रखा कि ये बीस बीस के आएंगे, चारों पार्ट्स का इकट्ठा अस्सी नंबर का दे रखा है। तो फ्रेंड्स, अब मैं ऑफिशियल साइट पर आपको ले चलता हूँ, कैसे आपको ये सिलेबस देखना है, डाउनलोड करना है। तो फ्रेंड्स, गूगल पर जाके आपको लिखना है KVS, ये टाइप करके यहाँ केंद्रीय विद्यालय संगठन लिखा हुआ आ गया, KV संगठन डॉट निक, ये ऑफिशियल साइट है। यहाँ पर आप विजिट करेंगे तो ये ऑफिशियल साइट खुल के आएगी और वहाँ पर आपको लिंक प्रोवाइड कर करवा दिए गए हैं सिलेबस के, वो मैं पूरा दिखाऊंगा आपको। तो फ्रेंड्स, ये ऊपर ही ऊपर जो नोटिस है, ये तो शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट नोटिस है, ये ऊपर वाला, तो इसको हम पहले ही देख चुके हैं। जो एडवर्टाइजमेंट से कितनी वैकेंसियां हैं इस बारे में पूरी डिटेल से इसमें नहीं दिया गया है। तो ये detailed advertisement for direct recruitment of principal and vice principal, TGT, PGT, librarian, PRTs in Kendriya Vidyalaya Sangathan, ये सत्रह अगस्त दो हज़ार अठारह का नोटिस है। इसको एक बार देख लें डिटेल से। और दूसरे दोस्तों ने जो आपको नहीं बताया कि यहाँ नीचे ऑप्शन है एक एम्प्लॉयमेंट नोटिस का, यहाँ पर आपको पूरा डिटेल से सिलेबस के बारे में, सिलेबस के बारे में जानना है हमें। सिर्फ वैकेंसीज का हमें पता है तिरपन सौ, लास्ट डेट और अप्लाई करने की पहली शुरुआत की डेट चौबीस अगस्त दो हज़ार अठारह और लास्ट डेट तेरह नवंबर, ये पहले ही आपको पता लग चुकी हैं। तो हम एम्प्लॉयमेंट नोटिस में जाके देखते हैं क्या सिलेबस रहेगा, वहाँ पर सिलेबस का ऑप्शन है पूरी डिटेल के साथ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये ऑप्शंस आ गए। एक सिलेबस का ऑप्शन है, वैकेंट पोजीशन से नीचे सिलेबस का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करते हैं और पूरा सिलेबस चेक करते हैं कैसे आपको देखना है। तो फ्रेंड्स ये तो ऊपर तो revise scheme for examination direct recruit, ये रिवाइज स्कीम के बारे में पूरा डिटेल से दे रखा है। और फिर है subject wise syllabus of direct recruitment, ये सब्जेक्ट वाइज सिलेबस वाली ये PDF आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सब्जेक्ट वाइज जो सिलेबस के बारे में, PRTs के बारे में पूरी डिटेल से इसमें सिलेबस दिया गया। तो फ्रेंड्स ये रिवाइज्ड स्कीम, जो स्कीम नहीं बदली गई है अभी अभी, तो इस में एक बार देख लेते हैं, फिर डिटेल से सब्जेक्ट वाइज सिलेबस देखेंगे। पहले कॉमन सिलेबस देख लेते हैं, ये कॉमन सिलेबस देख लेते हैं पहले, और उसके बाद डिटेल से ये PDF मैंने डाउनलोड कर ली है। प्रिंसिपल का दे रखा है ऊपर ही ऊपर सिलेबस, जो कॉमन सिलेबस है सभी का वो। अब हम प्राइमरी टीचर्स का सिलेबस देखते हैं जिसकी वैकेंसी सबसे ज़्यादा है, तिरपन सौ, सबसे तिरासी सौ में से सबसे ज़्यादा वैकेंसीज इसी की हैं। और ज़्यादातर फ्रेंड्स मेरे चैनल से प्राइमरी टीचर्स की तैयारी कर रहे हैं, DSSSB और CTET वगैरह में। तो फ्रेंड्स इसमें देखते हैं, और टीजीटी और पीजीटी का भी बाद में दिखाऊंगा आपका पूरा सब्जेक्ट वाइज भी और वो भी डिटेल से, और उसकी तैयारी के बारे में बताऊंगा। और फ्रेंड्स इसकी तैयारी अच्छी करवाई जाएगी मेरे चैनल पर, आप जुड़े रहिए। जो भी नया सिलेबस चेंज हुआ है उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि किस किस क्षेत्र में, यानी किस टॉपिक पर आपको ज़्यादा फोकस करना है और किस टॉपिक को आपको हल्के में लेना है, क्योंकि ये ये एग्ज़ाम मैंने दो बार मैंने खुद भी क्लियर किया हुआ है। और फ्रेंड्स फ़िलहाल मैं गवर्नमेंट जॉब कर रहा हूँ टैक्सेशन डिपार्टमेंट में। और फ्रेंड्स चलिए देखते हैं इसका सिलेबस देख लेते हैं। टेस्ट ड्यूरेशन रहेगी 150 मिनट्स और 150 ही आपके लिए क्वेश्चन रहेंगे और 150 ही नंबर का, यानी पहले था उतने ही नंबर का रहेगा। और पहले था जनरल इंग्लिश 15 नंबर का, अब हो गया ये पार्ट पार्ट वन में ये 10-10 नंबर के जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश। फिर general knowledge and current affairs, अब ये दोनों पार्ट 5-5 के यानी 10 नंबर के हो गए। पहले करंट अफेयर्स एक कल्ला 40 नंबर का था। और उसके बाद है रीजनिंग एबिलिटी, रीजनिंग एबिलिटी रहेगी 10 नंबर की। उसके बाद है कंप्यूटर लिटरेसी, ये सभी में जोड़ दिया गया है, 10-10 नंबर की हर एक में पूछे जाएगी। जी जी क्वेश्चन रहेंगे, करा करीब 500-600 क्वेश्चन मैं आपको बता दूंगा, उन्हीं में से पूछ लिए जाएंगे। उसके बाद है पैडागोगी, ये जो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोगी से संबंधित इसका सिलेबस दे रखा है, तो ये तो सभी का कवर हो जाएगा जो DSSSB की तैयारी कर रहे हैं, और 20 ही नंबर का है, ज़्यादा मार्क्स का भी नहीं है। तो फ्रेंड्स इनके टोटल मार्क्स बनते हैं इनको जोड़ लेते हैं, सत्तर मार्क्स बनते हैं टोटल, यानी अस्सी मार्क्स, डेढ़ सौ में से सत्तर घटाओगे अस्सी मार्क्स अभी बचे हुए हैं। तो अस्सी अस्सी मार्क्स ये देखते हैं सब्जेक्ट कंसर्न्ड, इसमें क्या क्या शामिल है पूरी डिटेल से। The syllabus for subject concerned is available on KVS website. जो सब्जेक्ट का मैंने पहले आपको बताया था PDF में, वहीं पर चलते हैं और वो PDF डाउनलोड करके सब्जेक्ट वाइज सिलेबस देखते हैं। ये सेकंड नंबर पे सब्जेक्ट सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट का यहाँ पर विजिट करते हैं, इसको डाउनलोड करके पूरा डिटेल से देखते हैं PRTs का सिलेबस। जो PDF मैंने शुरुआत में, वीडियो की शुरुआत में आपको पहले भी दिखाई थी, ये PRTs का सिलेबस है सबसे ऊपर ही ऊपर। तो अस्सी नंबर के पार्ट बताए थे चार, चारों पार्ट हिंदी इंग्लिश बीस नंबर का, जनरल साइंस बीस का, जनरल मैथ बीस का, इन्वायरमेंटल साइंस बीस का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको किस टॉपिक पे ज़्यादा ध्यान देना है, एक तो जनरल साइंस और इन्वायरमेंट साइंस चालीस नंबर का पार्ट हो गया, और दस नंबर का जीएस करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज मिलके टोटल पचास नंबर का, यानी सबसे बड़ा पार्ट यही हो गया, यानी जनरल जीके जनरल स्टडीज से रिलेटेड, जो कि उसी में कवर जनरल स्टडीज जीएस में कवर हो जाते हैं। जनरल अवेयरनेस में ये पचास नंबर का काम, यानी मेन पार्ट यही हो गया। और पहले भी फ्रेंड्स जो करंट अफेयर्स का पार्ट था चालीस नंबर का, वो ही डिसाइड करता था आपका सिलेक्शन, और इस बार भी ये जीएस का ही पार्ट मेन रहेगा। और उसके बाद है मैथ। मैथ इतना टफ आएगा नहीं, पहले जो एग्जाम्स में पूछा गया है जिस तरह से, तो इजी लेवल का ही आएगा, इतनी ज़्यादा तैयारी करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मेरे चैनल पर भी इससे रिलेटेड आपको मैटर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और फ्रेंड्स ये देख सकते हैं पूरा डिटेल के साथ हर एक सब्जेक्ट का इन्होंने डिटेल से दे रखा है। Preposition, verb form, adjective, tense, modal, English में ये है और हिंदी में भी लिंग पुलिंग। जनरल साइंस का पूरा सिलेबस, जनरल साइंस और EVS इनको हम डिटेल से करेंगे और जिस तरह से सिलेबस इन्होंने दिया है उसी तरह से स्टडी करेंगे पूरी डिटेल से। और मैथ को भी बिल्कुल इसी तरह से नंबर सिस्टम, प्लेस वैल्यू और multiples and factors, even odd, सभी इसी तरह से बिल्कुल इसको कवर करेंगे। और EVS का भी इसी तरह से डिजीज़, डेफिशिएंसी। और फ्रेंड्स EVS की अच्छी तरह से तैयारी करवाई जाएगी, क्योंकि ये पार्ट आपके CTET के लिए भी, जो CTET की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और फ्रेंड्स जनरल जो जनरल साइंस है, जनरल साइंस है ये जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि उसमें भी पच्चीस से तीस नंबर तक जनरल साइंस पूछा जाएगा। और आपके इस KVS के लिए भी इम्पोर्टेंट पार्ट है, तो इसकी भी अच्छी तरह से तैयारी, खूब सारे वीडियोज अवेलेबल करवाए जाएंगे ट्रिक से।
पूरी डिटेल के साथ। तो इस टॉपिक को भी आपको अच्छी तरह से अगले अ, अगले पेज पर ये पीआरटी म्यूजिक वगैरह का, टीजीटी का, नीचे टीजीटी वगैरह का पूरे डिटेल से सिलेबस दे रखा है, क्या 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 कुछ पूछा जाएगा वो भी एक बार मैं दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये टीजीटी का भी पूरे डिटेल के साथ सिलेबस दे रखा है। ये टीजीटी आर्ट एजुकेशन का सिलेबस आप देख सकते हैं, पूरा एक एक टॉपिक दे रखा है, किस किस टॉपिक से पूछे जाएंगे। Buddhist, Jain and Hindu art, जिस जिस टॉपिक से जिस पर इनका एग्जाम में फोकस रहेगा वो टॉपिक सभी डिटेल से दे रखा है इसमें। और फ्रेंड्स इसी तरह पीजीटी का भी हर एक हर एक जो सब्जेक्ट है उसका डिटेल से सब सिलेबस दे रखा है। जिस तरह से बायोलॉजी का दे रखा है ये structural organisation in plants and animals, पूरा डिटेल के साथ कौन कौन से टॉपिक से पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स इसको डाउनलोड करके पूरा डिटेल से आप देख लें और मेरे चैनल से आप जुड़े रहिए जनरल साइंस और, और सब्जेक्ट की तैयारी के लिए KVS PRT की पूरी अच्छी तरह से तैयारी की जाएगी। और WhatsApp ग्रुप से भी जुड़ जाइए मेरे चैनल के, KVS का अलग से WhatsApp ग्रुप अवेलेबल करवा दिया जाएगा आपको। तो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।